नमस्कार बच्चों, Edu Villa Point चैनल में आप सभी का स्वागत है। तो चलिए शुरू करते हैं आज की वर्कशीट। और आज की वर्कशीट है क्लास नाइन के हिंदी की वर्कशीट संख्या 49। आज हम लोग पद की पुनरावृत्ति करेंगे। तो प्यारे बच्चों, अब तक हमने पाठ्यपुस्तक की विभिन्न कविताओं को पढ़ा। आइए आज के कार्यपत्रक के माध्यम से कबीर दास जी रचित पद पर पुनः चर्चा करते हैं। जैसे कि यहाँ कबीर दास का पद दिया गया है, इन पदों को हम लोगों ने पढ़ लिया है। फिर से एक बार हम इनको देख लेते हैं कि मोको कहाँ ढूंढे बंदे, मैं तो तेरे पास में, ना मैं देवल ना मैं मस्जिद, ना काबे कैलाश में। यहाँ परमात्मा अपने भक्तों से बोलते हैं। बंदे का मतलब आम आदमी, वैसा आदमी जो भगवान की खोज में लगा है। मोको मतलब मुझे, हे आम आदमी तुम मुझे कहाँ ढूंढ रहे हो, मैं तो तेरे पास में हूँ। ना मैं देवल, ना तो मैं देवताओं के मंदिर में हूँ, ना मैं मस्जिद में हूँ, ना काबा में हूँ और ना कैलाश में हूँ, मैं तो तुम में ही हूँ। तुम अपने अंदर मुझे ढूंढ कर देखो, मैं तुमको जरूर मिलूंगा। ना तो कोनो क्रियाक्रम में, ना ही योग वैराग में, ना ही मैं किसी क्रियाक्रम में, जो धार्मिक कर्मकांड होते हैं ना, ये पूजा वो पाठ है, ये क्रिया प्रक्रिया तंत्र मंत्र साधना जोगी फकीर जो भी होता है, तो उन सभी किसी क्रियाक्रम में मैं नहीं हूँ। और ना ही मैं योग वैराग में हूँ, ना तुम घर छोड़ दो, योग साधना करो, बैरागी हो जाओ, इन सब में कहीं मैं नहीं हूँ। खोजी होए तो तुरंत ही मिलनी है। अगर कोई मुझे खोजने वाला होगा, जो मन से दिल से मुझे चाहता होगा, जो अपने अंतरात्मा से मुझे ढूंढ रहा होगा, वो अगर खोजने वाला होगा तो मैं तुरंत मिलूंगा पल भर की तलाश में। कहे कबीर सुनो भाई साधो, सब सांसों की सांस में। कबीर कह रहे हैं कि हे साधो, हे साधक, साधक मतलब साधना करने वाले, अपने साधना साधना से परमात्मा को ढूंढने वाले, सुनो मैं सब सांसों की सांस में हूं, मैं सब व्यक्तियों के सांस में हूं, मैं सबकी जिंदगी में हूं। आप मुझे अपने अंदर ढूंढिए, मैं पल भर के तलाश में आपको मिल जाऊंगा। इसके लिए कोई कर्मकांड और कोई जो वैराग साधना करने की जरूरत नहीं है। तो इसका मूल भाव है। आइए अब इस पर पद पर आधारित कुछ प्रश्नों पर चर्चा करते हैं। तो सबसे पहला प्रश्न है कि यहाँ बंदे शब्द का क्या अर्थ है। तो ऑप्शन है क बंद, ख कमरा, ग कैदी और घ सामान्य आदमी। तो बंदे शब्द का मतलब है सामान्य आदमी, इसलिए ऑप्शन घ सही उत्तर होगा। नेक्स्ट है प्रश्न दो कि मिलिहों शब्द के माध्यम से कबीर किसके मिलने की बात कह रहे हैं। तो ऑप्शन है कबीर, ख ईश्वर या अल्लाह, ग स्वर्ण और घ खजाना। तो यहाँ कबीर ईश्वर या अल्लाह के मिलने की बात कर रहे हैं, इसलिए ऑप्शन ख सही उत्तर होगा। नेक्स्ट है इसके बाद यहाँ साधो शब्द से क्या तात्पर्य है। तो ऑप्शन क है कोई कर्मचारी, ख साधना करने वाला, ग किसान, उपयुक्त में से कोई नहीं। तो साधो का अर्थ है साधना करने वाला, साधना से परमात्मा को प्राप्त करने की इच्छा रखने वाला।
उसके बाद है यहाँ चौथा प्रश्न है कि यहाँ क्रियाकर्म से क्या अभिप्राय है। कबीर के अनुसार पल भर की तलाश में ईश्वर कैसे मिल जा मिल सकता है। छठा है कि सब श्वासों की श्वास के माध्यम से कबीरदास क्या कहना चाह रहे हैं। और सातवां है कि खोजी हैं तो तुरतें मिलियों में खोजी किसके लिए कहा जा रहा है। तो चलिए इन प्रश्नों के अब उत्तर लिखा जाए। प्रश्न चार है कि यहाँ क्रिया कर्म से क्या अभिप्राय है। तो इसका उत्तर है कि यहाँ क्रिया कर्म का मतलब धार्मिक कर्मकांड है। नेक्स्ट है प्रश्न पांच कि कबीर के अनुसार पल भर की तलाश में ईश्वर कैसे मिल सकता है। तो इसका उत्तर है कि कबीर के अनुसार सच्चे मन से ढूंढने से ईश्वर पल भर की तलाश में मिल सकता है। नेक्स्ट है उसके बाद प्रश्न छह कि सब श्वासों की श्वास में के माध्यम से कबीरदास क्या कहना चाह रहे हैं। इसका उत्तर है कि इन पंक्तियों में कबीरदास कहना चाहते हैं कि ईश्वर सबकी सांसों में है, बस उनको सच्चे मन से देखने की आवश्यकता है। और प्रश्न सात है कि खोजी होए तो तुरतें मिली हों में खोजी किसके लिए कहा गया है। तो इसका उत्तर है कि इन पंक्तियों में खोजी साधक के लिए कहा गया है। तो बच्चों ये थी आपकी आज की हिंदी की वर्कशीट जो समाप्त होती है। वीडियो आपको अच्छी लगती है तो अपने दोस्तों के बीच शेयर भी किया कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.